हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आशीष मोटो में। आज हम बात करने वाले हैं Mahindra Scorpio Classic के बारे में। अपने सेगमेंट की रफ एंड टफ दबंगों वाली 7 seater suv है। स्टार्टिंग प्राइस की बात की जाए तो तेरह लाख बासठ हज़ार एक्स शोरूम से इसका बेस वेरिएंट स्टार्ट होता है और टॉप चला जाता है सत्रह लाख बयालीस हज़ार एक्स शोरूम तक। इसमें भाई सिर्फ दो ही वेरिएंट आते हैं, एस और एस इलेवन। तो ज़्यादा चॉइसेस आपके पास नहीं है Mahindra Scorpio Classic के अंदर। तो अभी आपके सामने खड़ा है इसका टॉप एंड S11 variant. आज इसी के बारे में हम कंप्लीट डिटेल में बात करने वाले हैं, इसके एक्सटीरियर से लेकर इंटीरियर तक, इंजन, फीचर्स, then price के बारे में। तो सबसे पहले बात करते हैं हम कलर ऑप्शन की। तो भाई सबसे ज़्यादा ये ब्लैक कलर में ही बिकती है। इसके अलावा इसमें वाइट, रेड, ग्रे बहुत सारी कलर चॉइसेस आती हैं। अगर बात की जाए ट्रांसमिशन की तो भाई सिर्फ मैनुअल आपको ऑप्शन मिलेगा, ऑटोमेटिक का कोई ऑप्शन देखने को नहीं मिलता स्कॉर्पियो क्लासिक में। इंजन भी आपको सिर्फ एक ही देखने को मिलता है इसके अंदर, 2.2 लीटर का mHawk diesel engine जो निकाल के देता है एक सौ तीस बी एच पी, तीन सौ एन एम का टार्क, 12 से 15 तक माइलेज आप इससे निकाल सकते हैं, आपके चलाने पे डिपेंड करता है। बाकी जो, जो लोग इसको लेते हैं माइलेज वगैरह के बारे में सोचते तो बिल्कुल नहीं है। दो साल पचहत्तर हज़ार किलोमीटर की वारंटी मिलती है, आप इसको एक्सटेंड करवाना चाहें तो करवा भी सकते हैं। और इसके बेस वाले वेरिएंट में आपको 9 सीटिंग कैपेसिटी वाला ये ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। की की बात की जाए तो यहाँ पे आपको रिमोट सेंट्रल लॉकिंग की ऑफर की जाती है, लॉक अनलॉक बजर का बटन है, फ्लिप की रहती है और पीछे आपको मिलती है महिंद्रा की ब्रांडिंग। जो दूसरी वाली सेकेंडरी की है उसमें आपको कोई बटन नहीं मिलेंगे, वो आपको नॉर्मल सी मिलती है। आप चलिए बात करते हैं गाड़ी के एक्सटीरियर से, फिर चलेंगे हम इसके इंटीरियर के अंदर। तो भाई सबसे पहले बात करते हैं फ्रंट प्रोफाइल से। तो सेंटर में महिंद्रा की ब्रांडिंग है, महिंद्रा का लोगो, क्रोम ग्रिल आपको मिलती है टॉप एंड वेरिएंट के अंदर। अंदर देखेंगे तो मैट फिनिश आपको देखने को मिल जाता है। हेडलैम्प्स की बात की जाए तो यहाँ पे आपको प्रोजेक्टर हेडलैम्प देखने को मिलते हैं, हाई बीम के लिए हेलोजन बॉल मिलता है, ऊपर आपको आईब्रो देखने को मिल जाएगी, ये भी जलती है भाई। नीचे टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट है। यहाँ पे आपको L E D, D R L, fog lamps की प्लेसमेंट, सारी चीज़ें आपको दी जानी इसके टॉप एंड वेरिएंट में। नीचे सिल्वर फिनिश में इसकी प्लेट है, 180 मिलीमीटर का ग्राउंड क्लियरेंस है। तो ये हो गई फ्रंट की बात। बोनट पे देखेंगे तो भाई काफ़ी cuts and creases, hood scoop भी आपको मिलता है। ऊपर बढ़ेंगे तो वहाँ पे डुअल वाइपर विद वॉशर का सेटअप है। अगर रूफ की बात की जाए तो फ्लोटिंग रूफ आपको मिलने वाली है, रूफ रेल्स हैं और आगे की तरफ आपको मिल जाता है पावर एंटीना। ये तो गई फ्रंट की बात। अब हम चलते हैं इसके साइड प्रोफाइल की तरफ। तो भाई साइड प्रोफाइल से देख लीजिए, ऐसे कुछ आपको यहाँ पे लुक्स नजर आने वाले हैं। 17 इंच के एलॉयज मिलते हैं डुअल टोन कलर में, डायमंड कट। डायमेंशंस की बात की जाए तो चौवालीस सौ छप्पन एम एम लेंथ है, अट्ठारह सौ बीस एम एम इसकी विड्थ है, उन्नीस सौ पंचानवे एम एम आपको हाइट देखने को मिल जाएगी। छब्बीस सौ अस्सी एम एम का व्हील बेस है, स्पेस वगैरह ठीक ठाक आपको मिलता है इस गाड़ी के अंदर। तो ये रहे इसके 17 इंच के एलॉयज। बेस वाले वेरिएंट में जाएंगे तो वहाँ पे आपको स्टील व्हील देखने को मिलेंगे। सस्पेंशन के ट्रेवल की बात की जाए तो ये देख लो भाई, इतना कुछ आपको यहाँ पे मिलने वाला है। सी एट के टायर्स हैं। टायर सेक्शन की बात की जाए तो दो सौ पैंतीस, पैंसठ, आठ सत्रह का देखने को मिल जाएगा। एंड फेंडर पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको मिलती है सिल्वर फिनिश, टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट, मिरर पे आपको नहीं मिलती है। आउटसाइड मिरर्स की बात की जाए तो काफ़ी बड़े साइज के रखे गए हैं। इलेक्ट्रिकली आप इनको एडजस्ट कर पाओगे, अंदर आपको बटन मिल जाता है इसको एडजस्ट करने के लिए, बाकी फोल्ड आपको मैनुअली हाथों से करना पड़ेगा।
बाकी नीचे डोर्स पे देखेंगे तो क्लैडिंग वगैरह मिलती है डुअल टोन कलर में, स्कॉर्पियो की बैजिंग मिल जाएगी, छब्बीस सौ अस्सी एम एम का व्हील बेस है और ये रहा इसके बॉडी कलर्ड डोर हैंडल्स। अगर इसके फ्रंट डैशबोर्ड को दिखाऊं, एक झलक दिखा देता हूं, बाकी आगे प्रॉपर इसको कवर करेंगे तो ऐसा कुछ आपको डुअल टोन कलर में देखने को मिलता है। रियर में ड्रम और फ्रंट व्हील्स में आपको मिलती हैं डिस्क ब्रेक। बाकी ऊपर देखेंगे तो इधर आपको मिल जाएगा डी ई एफ यूरिया डलवाने का ये कैप, उस साइड आपको मिलता है डीजल डलवाने का। एंड रियर में देखेंगे तो ऐसे कुछ आपको लुक्स नज़र आने वाले हैं। थोड़ा सा कंजेस्टेड है भाई, थोड़ा ज़्यादा पीछे हो रखी है तो मैं आपको प्रॉपर नहीं दिखा पाऊंगा। ऊपर स्पॉइलर है, हाई माउंट स्टॉप लैंप है, यहाँ पे देखेंगे डिफॉगर, वाइपर की प्लेसमेंट, सारी चीज़ें आपको मिलती हैं। यहाँ पे महिंद्रा की ब्रांडिंग है। बाकी Scorpio Classic S11 की मिल जाएगी यहाँ पे बैजिंग। बाकी नीचे लोअर लोअर बम्पर में देखेंगे तो यहाँ पे रिफ्लेक्टर की प्लेसमेंट है। इधर आ जाते हैं तो यहाँ से डलवाएंगे आप अपना डीजल। ये है इसके डोर हैंडल्स। पिलर साइज में आपको टेल लैम्प्स देखने को मिल जाती हैं। टर्न इंडिकेटर, रिवर्स लाइट की प्लेसमेंट आपको यहीं पे देखने को मिलती है। इसको अगर ओपन करें तो ये देख लो भाई, इंटरफेस सीटिंग अरेंजमेंट देखने को मिल जाएगा इसके अंदर। आमने सामने आप बैठते हैं। अगर स्पेस की बात करें तो 460 लीटर का बूट स्पेस आता है, मतलब अच्छा खासा स्पेस है। अगर आपको नहीं बैठना है यहाँ पे, किसी को नहीं बैठाना तो स्पेस की कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं रहने वाली है। नीचे आपको मिल जाता है स्पेयर व्हील। अब चलते हैं इसके सेकेंड रो में, तो ये रहे इसके डोर हैंडल्स। अगर डोर ट्रिम की बात की जाए तो ऐसा कुछ आपको मिलता है सिंगल टोन कलर में, पूरा बेज फिनिश है यहाँ पे। ऊपर देखेंगे तो यहाँ पे door opener, grab handle, pound के कंट्रोल्स, यहाँ पे कुछ स्पेस, नीचे बॉटल होल्डर। सेकंड रो की बात की जाए तो यहाँ पे इतना कुछ मिलता है, लेग रूम, इतना कुछ हेड रूम, दो दो हेडरेस्ट हैं, यहाँ पे आर्मरेस्ट भी आपको दिया जा रहा है। फैब्रिक की सीट्स मिलती हैं, आप इसमें बाद में सीट कवर लगवा सकते हैं अपने चॉइस के अकॉर्डिंग। अब चलिए अंदर बैठते हैं और अंदर से बैठ के सारा स्पेस वगैरह देखते हैं। तो ये देख लो भाई, नी रूम देख लो, लेग रूम देख लो, इतना कुछ आपको मिलेगा। स्पेस मतलब बहुत ज़्यादा अच्छा तो नहीं है, लेकिन इतनी कोई दिक्कतें यहाँ पे नहीं होने वाली है। अंडर थाई सपोर्ट भी काफ़ी अच्छा मिलता है। यहाँ पे सेंटर में रियर एसी वेंट्स हैं, नीचे देखेंगे दो कप होल्डर्स आपको मिल जाते हैं। ये अंदर का पूरा इंटीरियर, यहाँ पे ग्रैब हैंडल, दो दो हेडरेस्ट जो कि एडजस्टेबल हैं, और यहाँ पे मिलती है आपको रूफ लाइट जो कि हेलोजन में रहने वाली है। और ये रहा भाई इसका फ्रंट डैशबोर्ड, रियर से देख लीजिए ऐसा कुछ दिखता है। नाइन इंच का टच इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलेगा इसके टॉप एंड वेरिएंट के अंदर। अब इसको प्रॉपर कवर करेंगे हम इसके फ्रंट ड्राइवर सीट पे बैठने के बाद। तो ये रहे इसके डोर हैंडल्स। अगर भाई डोर ट्रिम की बात की जाए तो सेम आपको ऐसा कुछ मिलेगा बेज फिनिश में। ऊपर देखेंगे तो यहाँ पे डोर ओपनर है, चारों पाउंडों के कंट्रोल्स हैं, यहाँ पे स्पीकर की प्लेसमेंट है, छोटा मोटा स्पेस आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। अब बात करते हैं इसके फ्रंट कैबिन की, तो ये देख लो भाई स्पेसेस कैबिन है। आगे वाले जो हेडरेस्ट हैं उनको आप एडजस्ट कर पाओगे। इसका फ्रंट डैशबोर्ड, एडजस्टेबल हेडरेस्ट आपको मिलते हैं। और ये रहे इसकी फैब्रिक की सीट्स, काफ़ी कंफर्टेबल हैं, काफ़ी चौड़ी हैं, आराम से आप यहाँ पे बैठ पाएंगे। यहाँ से हाइट, यहाँ से रिक्लाइन कर सकते हैं।
नीचे देखेंगे तो manual A B C pedals, और ऊपर की बात की जाए तो यहाँ पे डिफॉगर का बटन, फ्यूल कैप खोलने का button, headlight leveller, O R B के कंट्रोल्स, यहाँ पे आपको मिलते हैं एसी के वेंट्स। अब भाई चलते हैं इसके अंदर।
तो भाई अब आ चुके हैं इसके फ्रंट कैबिन में और ये रही इसकी फ्लिप की, जिसको हम लगाते हैं नीचे और ऑन करते हैं इसका इग्निशन। तो गाड़ी का इग्निशन ऑन करते ही ऐसा कुछ आपको क्लस्टर देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आरपीएम मीटर है, इधर आपको मिल जाएगा स्पीडोमीटर, जिसके अंदर आपको मिलती है 180 तक की टॉप स्पीड। बीच में एमआईडी है जिसके अंदर आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाएगी। एंड इस एमआईडी को आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ से आप trip A, trip B, odometer, ये तीन चीज़ें देख पाएंगे। बाकी इस वाले लीवर से आप ट्रिप वगैरह को सेट कर सकते हैं। बाकी ओवरऑल देखा जाए क्लस्टर देखने में काफ़ी शानदार लग रहा है। एंड स्टीयरिंग की बात की जाए तो ऐसा कुछ आपको पूरा लेदर रैप स्टीयरिंग मिलेगा। यहाँ पे महिंद्रा की ब्रांडिंग है, साइड में आपको मल्टीमीडिया कॉल के कंट्रोल्स, यहाँ पे आपको क्रूज कंट्रोल दिया जा रहा है। यहाँ पे वाइपर के कंट्रोल्स हैं, इधर आपको मिलते हैं हेडलैम्प के सारे कंट्रोल्स। अगर एडजस्टमेंट की बात की जाए तो नीचे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको मिलता है लीवर, जिसके थ्रू आप अपनी स्टीयरिंग को टिल्ट ऊपर नीचे एडजस्ट कर सकते हैं। टेलीस्कोपिक का कोई ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा महिंद्रा स्कॉर्पियो के अंदर। ये तो गई भाई स्टीयरिंग के बाद। अब बात करते हैं गाड़ी के सेंटर कंसोल की। तो यहाँ पे देखेंगे तो एसी के वेंट्स हैं और ये 9 इंच का टच इंफोटेनमेंट सिस्टम है, लेकिन इसके अंदर आपको एंड्रॉयड ऑटो, एप्पल कारप्ले, ये सारी चीज़ें देखने को नहीं मिलती हैं। आपसे भाई म्यूजिक बजा सकते हो, मतलब इसमें सिर्फ ब्लूटूथ वगैरह ही चला पाओगे। बाकी ऐप्स में देखेंगे तो यहाँ पे आपको ये सब ऐप्स वगैरह देखने को मिल जाते हैं। रिवर्स पार्किंग कैमरा भी नहीं आता इसके टॉप एंड वेरिएंट के अंदर। सेटिंग्स के अंदर जाएंगे तो सेटिंग्स के अंदर आपको बहुत सारी यहाँ पे चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। बाकी नेविगेशन, ब्लूटूथ, रेडियो, ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। बेस में चले जाएंगे तो वहाँ पे आपको कुछ भी नहीं मिलता, मतलब बिल्कुल डब्बा मिलेगा। ये रहा इसका एसी और यहाँ पे आपको मैनुअल एसी है, ऑटोमेटिक ये देखते हैं, ये देख लो भाई, यहाँ पे आपको ऑटोमेटिक एसी देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे हैजार्ड का स्विच है और यहाँ पे आपको आइडियल स्टार्ट स्टॉप वाला बटन देखने को मिलता है। यहाँ पे देखेंगे कुछ स्पेस है, ये 12 वोल्ट का चार्जिंग आउटलेट हो गया और ये है इसका 6 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन, ये सिर्फ मैनुअल में आती है भाई। यहाँ पे मैनुअल हैंड ब्रेक है। यहाँ पे देखेंगे दो कप होल्डर देखने को मिल जाते हैं। अब बात करते हैं इसके ग्लव बॉक्स की। तो ग्लव बॉक्स में देख लो आपको इतना कुछ यहाँ पे स्पेस देखने को मिल जाएगा। बाकी उधर देखेंगे तो वहाँ पे आपको मिलती है स्कॉर्पियो की बैजिंग। ऊपर मैनुअल डे नाइट I R V M है। इधर सनवाइजर में आपको कोई मिरर नहीं मिलता है। अगर को ड्राइवर साइड की बात की जाए तो यहाँ पे जरूर दिया जा रहा है। विजिबिलिटी की बात की जाए तो ऐसे कुछ आपको मिलेगी महिंद्रा स्कॉर्पियो के अंदर। काफ़ी ऊंचा बैठते हैं आप, बम्पर टू बम्पर आप इसको पूरा ड्राइव कर पाएंगे, कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है विजिबिलिटी को लेके। ये तो हो गए पूरे इंटीरियर की बात। अब चलिए गाड़ी को ऑफ करते हैं, बात करते हैं हम इसके सेफ्टी फीचर्स और प्राइसिंग की।
तो इसके अंदर आपको A B S with E B D, central locking, power door locks, child safety locks, anti theft alarm, seat belt warning, engine immobiliser, crash sensor, follow me headlamps और यहाँ पे आपको सिर्फ दो ही एयरबैग्स देखने को मिलते हैं। प्राइसिंग की बात की जाए तो भाई top end S eleven variant है सत्रह लाख बयालीस हज़ार एक्स शोरूम और लगभग लगभग बीस लाख तीस हज़ार रुपये की ऑन रोड Lucknow पड़ने वाली है। On road prices state to state vary कर सकते हैं, आप अपने शोरूम पे जाके पता कर लीजिएगा।
और भाई जो स्कॉर्पियो लवर हैं वो 20-21 लाख रुपए नहीं देखते हैं, उनको चाहिए तो भाई सिर्फ स्कॉर्पियो क्लासिक। तो ये थी महिंद्रा स्कॉर्पियो क्लासिक, कैसे लगी आपको नीचे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।